दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि stock market में हम स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट ना करके कुछ बेसिक फंडामेंटल एनालिसिस करते हुए अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें most of the times multi bagger returns मिलने ही मिलने हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड का स्टॉक, राइट। अब आपको देखने से लग रहा होगा केवल दो सौ पचास रुपये का ये स्टॉक है, लेकिन मैं आपको बताऊं ये अराउंड सात सौ पचास रुपये का एक share आता अगर इसने bonus share ना दिया होता। तो bonus share वगैरह क्या होता है इसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में जो कि बेहतरीन कंपनी है और आगे bonus share अनाउंस किया इसने, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दीजिए इवेंट्स में, तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने यहाँ पे रिसेंटली बोनस अनाउंस किया था टू इज टू वन की रेशियो पे, यानी कि हर एक share पे दो share आपको बोनस मिलते, तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाते तीन। तो यहाँ पे क्लियरली समझ सकते हैं कि करंट प्राइस को अगर हम लेते हैं और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तीन से, तो हमारे पास साढ़े सात सौ रुपये पर share आ जाता है, ठीक है। वहीं पे अपोलो पाइप्स लिमिटेड देखिए पाँच सौ तैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसने भी टू इज टू वन की रेशियो में bonus share इशू किया दो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस एक्स डेट थी इसकी। तो क्लियरली ये स्टॉक पंद्रह सौ रुपये पर share से ज़्यादा हो जाता है करंट रेट्स पर अगर हम bonus share को कंसीडर करते हैं, ठीक है। चलिए, stock market में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पास एक D-Mat अकाउंट ऑलरेडी होगा, है या नहीं है तो दूसरा D-Mat अकाउंट ओपन करिए ANGEL ONE ANGEL BROKING के साथ, क्योंकि यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग एक तो फ्री है ही, साथ ही साथ जो पहले साल का एएमसी है राइट, वो भी यहाँ पर फ्री है। तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं long term stocks बाई करके एक पोर्टफोलियो बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर डिलीवरी के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है, ठीक है। चलिए, यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने रिसेंटली ज्वाइन किया हुआ है, कई सारे नए सब्सक्राइबर्स हैं, तो उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए हम बात कर लेते हैं कि भाई bonus share एक्चुअली में क्या होता है। तो जैसे हमें सैलरी में बोनस मिलता है राइट, तो मान लीजिए कि एक्स हमें सैलरी मिल रही है, तो एक्स का कुछ पार्ट, कुछ परसेंटेज हमें एज अ बोनस मिलता है, ठीक। अब स्टॉक में बोनस समझने के लिए एक हम एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए आपके पास एक पिज़्ज़ा है, बोला जाता है कि एग्जिस्टिंग एक पिज़्ज़ा पे आपको एक बोनस दिया जाएगा, ठीक है। तो होता क्या है कि एग्जिस्टिंग पिज़्ज़ा पे अगर आपको बोनस दिया जाता है तो आपके पास एक पहले से था, आपको एक बोनस मिला, यहाँ पे आपके पास हो जाएंगे नंबर टू, टोटल नंबर टू हो जाएंगे, ठीक है। बिल्कुल कुछ इसी तरह का होता है जब आपको bonus share इशू किया जाता है। तो मान लीजिए वन इज टू वन की रेशियो में आपको bonus share इशू किया जाएगा, तो आपके पास अगर एक share है तो आपको एक share और मिल जाएगा, आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स दो हो जाएंगे। हालांकि bonus share इशू करने में कंपनीज को कुछ फंड्स भी लगते हैं, उसके बारे में हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे ऑब्वियसली जो क्वालिटी है पिज्ज़ा की वही तो रहेगी, लेकिन नंबर ऑफ पिज़्ज़ा इंक्रीज होने के साथ ही साथ ये साइज़ कम हो जाएगा। तो यही बात होती है बोनस में भी, जो share प्राइस रहता है, share प्राइस डिवाइड बाय इस केस में टू हो जाएगा, अगर आपको वन इस टू वन की रेशियो का bonus share इशू होता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं बीएसई लिमिटेड स्टॉक की, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन रुपये के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। आज के दिन 0.88% के आसपास इसमें अपवर्ड मूवमेंट हुई है। तो हमें एज ए Retail इन्वेस्टर समझना होगा कि भी बीएसई लिमिटेड करती क्या है और साथ ही साथ इसके फंडामेंटल्स क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं stock exchange and ratings sector की कंपनी, ऑब्वियसली हम सबको पता होगा अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं stock market में तो बीएसई और एनएसई दो एक स्टॉक एक्सचेंज हैं जो कि जिनमें कि हमारे शेयर्स लिस्टेड होते हैं और हम वहाँ पे ट्रेड करते हैं। ठीक है, स्मॉल कैप की कंपनी 8,700 करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और यहाँ पे ऑल टाइम चार्ट अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि ऑल टाइम चार्ट पे 80% के आसपास आपको रिटर्न्स देखने को मिल रहा है। तो 2017 के बाद से इसमें गिरावट हुई थी, लेकिन उसके बाद एक ज़बरदस्त यहाँ पे अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल रहा है। स्टॉक का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 60 के आसपास है, थोड़ा सा ओवर वैल्यूड माना जाएगा करंटली करंट लेवल्स पे। डिविडेंड पेइंग कंपनी 1.09% के आसपास डिविडेंड यील्ड है इसका। ठीक है, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास कोई भी शेयर होल्डिंग नहीं है। तो जनरली ऐसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं जिनमें कि प्रमोटर शेयर होल्डिंग नहीं होती है, बट कुछ कंपनियां ऐसी हैं जो कि शानदार परफॉर्म करती हैं, उनके पास कोई भी प्रमोटर शेयर होल्डिंग नहीं है। आप भी कमेंट करके कुछ कंपनियों के नाम बता सकते हैं, उनमें हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनियां होती हैं। ठीक है, यहाँ पे पब्लिक इन्वेस्टमेंट 88% के आसपास है। आप देख सकते हैं 88% के आसपास पब्लिक इन्वेस्टमेंट तो है, लेकिन जो Retail इन्वेस्टर्स हैं केवल 42% है। यहाँ पे 42% आउट ऑफ 88% Retail इन्वेस्टर्स हैं और इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग यहाँ पे 11% के आसपास देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे भी क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स की लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी, तो इस पे भरोसा किया जा सकता है। ठीक, चलिए अब फाइनेंशियल्स देख लेते हैं इसकी, इस कंपनी की ओवरऑल फाइनेंशियल्स क्या कहते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जो टोटल रेवेन्यू था 2018 में वो 1200 करोड़ रुपए के आसपास था। 2021 में जस्ट 50% से डिग्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है ओवरऑल रेवेन्यू। और प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो सात सौ सत्तावन करोड़ रुपए के आसपास प्रॉफिट था 2018 में, यहाँ पे केवल 150 करोड़ रुपए के आसपास प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो इसमें भी हमें गिरावट दिखाई दे रही है। ठीक है, और जहाँ तक फ्री कैश फ्लो की बात करें तो 2020 में पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो था, बट ओवरऑल यहाँ पे नेगेटिव फ्री कैश फ्लो देखने को मिल रहा है 2018 से 2021 तक। चलिए अब बात कर लेते हैं सर्कुलेशन की। तो जो बीएसई का सर्कुलेशन है जो कि आया था यहाँ पे 27 दिसंबर को, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि इनकी मीटिंग होनी है फरवरी में 8 फरवरी 2022 को, और उस मीटिंग में डिसाइड किया जाएगा कि भाई bonus share इशू करना है या नहीं। तो जब भी इस तरह का प्रपोजल होता है, राइट, bonus share का प्रपोजल जब होता है मीटिंग में, तो यहाँ पे 99% चांसेस होते हैं कि ये bonus share डिक्लेयर करेंगे। तो आप क्लियरली यहाँ पे एक स्ट्रैटेजी के साथ चल सकते हैं। 8 फरवरी 2022 तक इनके स्टॉक प्राइसेस में एप्रिसिएशन देखने को मिल सकता है। ठीक है, और करंटली अगर हम टेक्निकल लेवल्स पर ध्यान दें तो आप देखिए जो इसका चार्ट पैटर्न है आपको एक हायर हाई हायर लोज वाला पैटर्न दे रहा है पिछले कुछ दिनों की अगर हम बात करें, और 50 डेज मूविंग एवरेज इसके लिए एक अच्छा खासा बेस बनता है। तो जब भी 50 डेज मूविंग एवरेज के आसपास आता है वहाँ से हमें रिवर्जन देखने को मिलता है। तो करंटली अगर ध्यान दीजिए तो इसमें करेक्शन तो हो रहा है, बट करेक्शन के साथ ही साथ ये 50 डेज मूविंग एवरेज से दूर है। ठीक, तो जनरली जब bonus share अनाउंसमेंट होता है, राइट, या इस तरह का नोटिफिकेशन आता है तो स्टॉक प्राइसेस में आपको एक ड्रास्टिक स्पाइक देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम एंटिसिपेट कर रहे हैं कि इसके प्राइसेस में एटलीस्ट 30-40% या उससे ऊपर की हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल सकती है आफ्टर दिस पर्टिकुलर डिक्लेरेशन। ठीक है, तो ओवरऑल फंडामेंटल्स अगर हम रिव्यू करें तो आप देख सकते हैं कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है बट पेट्रोस्की स्कोर long term के लिए यहाँ पे फिट बैठ रहा है। अब ग्राहम नंबर पे ध्यान दीजिए तो 716 का ग्राहम नंबर और करंटली जस्ट डबल महंगे दाम पे ये स्टॉक मिल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे केवल 6%, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 8% और ओवरऑल डेट देखें तो बिल्कुल जीरो डेट कैटेगरी की कंपनी है। और यहाँ पे देखा जाए तो फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। हालांकि पीजी रेशियो यहाँ पे देखिए तो 24 माइनस 24 है, तो यहाँ पे ग्रोथ हम एंटिसिपेट कर रहे हैं जैसा कि हम पिछले कुछ सालों से देख रहे हैं। इसमें रेवेन्यू में हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, इसमें प्रॉफिटेबिलिटी में डिक्लाइन देखने को मिल रहा है ओवरऑल। ठीक है, तो फंडामेंटली बहुत हाई फाई हैपनिंग स्टॉक नहीं है। तो यहाँ पर जो bonus share इन्होंने अनाउंस किया है इसको हम as a swing trade opportunity ले सकते हैं फिलहाल, बट long term के लिए बेहतरीन स्टॉक है क्योंकि एक तरह से देखा जाए तो अभी फिलहाल मोनोपोली स्टेट पे है क्योंकि बीएसई और एनएसई ही दो स्टॉक एक्सचेंजेज हैं इंडिया में, और एनएसई जब लिस्ट होता है तो आई थिंक इसके प्राइसेस के ऊपर एक तरह से प्रेशर रहेगा। फिलहाल इस स्टॉक को हम स्विंग ट्रेड के लिए रख सकते हैं अपनी पोर्टफोलियो में जब तक कि bonus share का डेट्स डिसाइड नहीं हो जाता। तो आई थिंक आपको क्लियरली समझ में आ गया कि भाई बीएसई लिमिटेड कैसा स्टॉक है और बीएसई ने जो bonus share यहाँ पे अनाउंसमेंट करना है आने वाले समय में उसको हम कैसे as a swing trade opportunity ले सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। आई थिंक उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि भाई किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं कि ब्लाइंडली स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।